जल्द ही हटेगा इन राशियों से शनि का साया। जाते जाते इन राशियों पर मेहरबान हुए शनि। पूरा असर जानने के लिए देखें ये वीडियो।
मेरे YouTube page Astro Naresh पर आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं नरेश कुमार। सबसे पहले उन दर्शकों का धन्यवाद जिन्होंने पेज को सब्सक्राइब किया है, पेज के वीडियोस को शेयर कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय भी लगातार भेज रहे हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे शनिदेव की। शनिदेव का गोचर होगा 29 मार्च 2025 को। इस समय शनिदेव के प्रभाव में तीन राशियां चल रही हैं। सबसे पहली राशि है मकर, जिसके ऊपर शनि की sadesati का आखिरी फेज चल रहा है। दूसरी राशि है वृश्चिक, जिसके ऊपर ढैया चल रही है, और तीसरी राशि है कर्क, जिसके ऊपर शनि की ढैया चल रही है। इन तीन राशियों को शनि के प्रभाव से मुक्ति मिलने वाली है। हालांकि कुंभ राशि के ऊपर भी शनि की sadesati चल रही है, लेकिन इसको मुक्ति अभी नहीं मिलेगी और जो मुक्ति मिलेगी इन तीन राशियों को मिलेगी, मकर राशि को मिलेगी, कर्क राशि को मिलेगी और Vrishchik rashi को मिलेगी। मकर राशि के ऊपर 26 जनवरी 2017 से शनि की sadesati चल रही है, ये sadesati खत्म हो जाएगी। इसके अलावा कर्क राशि और Vrishchik rashi, इसके ऊपर 29 अप्रैल 2022 से शनि की ढैया चल रही है, ये ढैया भी खत्म हो जाएगी। आगे आपको वीडियो में बताएंगे कि कौन सी राशि के ऊपर जो है वो शनि का क्या प्रभाव पड़ रहा था, कौन सा एरिया ऑफ लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हो रहा था। इस पूरे वीडियो में आपको इसका विश्लेषण बताएंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि के ऊपर शनि की ढैया चल रही है। ये ढैया शुरू हुई थी 29 अप्रैल 2022 को और खैर ये लंबी हो गई है। नॉर्मली शनि जो है वो 2.5 साल यानी कि 30 महीने एक राशि में रहते हैं। यहाँ पर ये अवधि थोड़ी सी लंबी हो गई है और शनि अब यहाँ पर गोचर करेंगे आपकी kundli में 29 मार्च 2025 को जो है वो पांचवें भाव में, यानी कि ढैया खत्म हो जाएगी और ढैया खत्म होने से आपको बहुत बड़ी राहत मिलने वाली है। कर्क राशि के जातकों के लिए शनि वैसे भी अच्छे नहीं होते, क्योंकि कर्क राशि की जो जातक हैं उनके लिए शनि की जो मकर राशि है वो आती है सप्तम भाव में और जो कुंभ राशि है वो आती है अष्टम भाव में। तो कर्क राशि चूंकि चंद्रमा की राशि है और शनि और चंद्रमा आपस में मित्र भाव नहीं रखते, इसलिए नॉर्मल तौर के ऊपर जब शनि की महादशा या अंतर्दशा आती है तो कर्क राशि के जातकों को उसके अच्छे फल नहीं मिलते, क्योंकि सप्तम स्थान जो होता है वो मारक स्थान होता है, अष्टम आयु का भाव होता है। शनि जब अंतर्दशा में आते हैं तो इन दोनों के फल करने शुरू कर देते हैं और शनि प्रबल दर्जे के मारक होते हैं। इसलिए जब जब शनि की स्थिति खराब होती है kundli में, जैसे कर्क राशि के लिए अब अष्टम में गोचर कर रहे हैं, तो वहां पर जो है वो स्थिति थोड़ी सी ज्यादा परेशान करने वाली हो जाती है। कर्क राशि वैसे भी ऐसी राशि है जो चंद्रमा की राशि है, इमोशनल ज़्यादा जल्दी हो जाते हैं, टूट ज़्यादा जल्दी जाते हैं, रिएक्ट ज़्यादा जल्दी कर देते हैं। जब ऐसी स्थिति आती है तो नॉर्मली परेशान जल्दी हो जाते हैं। अब पिछले 2.5 साल में क्या हुआ है, जो इस समय kundli आपकी जो kundli नज़र आ रही है यहाँ पर आपके चार्ट में, अष्टम में गोचर है, शनि की तीसरी दृष्टि जा रही है आपके कर्म भाव के ऊपर, यानी कि दशम भाव। दशम भाव सीधा सीधा शनि के प्रभाव में है।
और दशम क्या होता है? आपका कर्म होता है, आपका कारोबार, आपकी नौकरी, आपका फ्रीलांस का काम, कुछ भी आप कर रहे हैं वो आप दशम भाव से करते हैं। तो यहाँ पर जब शनि की दृष्टि है तो चीज़ें यहाँ पर स्लो हो जाती हैं। अब जब स्लो हो जाती हैं, शनि का क्योंकि काम है वो जो है वो किसी भी काम को मंद गति से करवाते हैं, तो कुछ लोगों के इस अवधि के दौरान जो कारोबार है उसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि नहीं हुई। पेशेंस टेस्ट करने का शनि काम करते हैं। कुछ लोगों को अपनी नौकरी में तरक्की प्रॉपर नहीं मिल पाई, जिस तरीके से वो काम कर रहे थे, जिस स्पीड से वो काम कर रहे थे उसमें वो नहीं हो पाया, और इस कारण थोड़ी सी उन्हें काम के मामले में बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई है। और शनि जब अष्टम में बैठे हैं तो निश्चित तौर पर सातवीं दृष्टि धन भाव के ऊपर जा रही है। जब आपका कर्म प्रभावित हो रहा है, कारोबार प्रभावित हो रहा है, तो यहाँ पर धन में भी थोड़ी सी दिक्कत आई है। कुछ ऐसे लोग भी हैं Kark rashi के जिन्होंने पिछले इस शनि की अवधि के पीरियड के दौरान ओवर रिएक्शन करके अपने रिलेशन खराब कर लिए, क्योंकि जो दूसरा भाव होता है वो आपकी वाणी का भाव भी होता है और यही कुटुंब का भाव भी होता है। और यहाँ पर जब शनि की दृष्टि पड़ती है तो आपकी वाणी जो है वो थोड़ी सी एग्रेसिव हो जाती है, क्योंकि शनि पाप ग्रह है। Kark rashi के जातक वैसे भी एग्रेसिव होते हैं, इमोशनल होते हैं, और इमोशनल में कुछ ना कुछ ऐसा कह जाते हैं जो सामने वाले को हर्ट कर जाता है। यहाँ पर कुटुंब के साथ समस्या का इशू आ रहा है, धन भाव में इशू आ रहा है, ईटिंग हैबिट्स खराब हो रही हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है वो अब थोड़ी सी उनसे आपको राहत मिलने वाली है। यहाँ पर शनि बैठे हैं, पंचम दृष्टि दशम दृष्टि पंचम भाव के ऊपर आ रही है, और यहाँ पर जो शनि का प्रभाव है, पंचम आपके संतान का भाव होता है। कुछ ऐसे लोग हैं Kark rashi के जिन्हें संतान की जो है वो इच्छा है, लेकिन यहाँ पर एग्जीक्यूशन नहीं हो पा रही क्योंकि शनि यहाँ पर डिले करवा रहे हैं। और यहाँ पर जब शनि आगे निकल जाएंगे, ये 25 मार्च 2025 को होगा, तो संतान पक्ष से आपको अच्छी खबरें आनी शुरू हो सकती हैं। जिनके यहाँ पर संतान नहीं है उनको संतान का जो है वो सुख मिल सकता है। धन की जो हानि हो रही है, जहाँ पर जो धन खराब हो रहा है वो धन की हानि थोड़ी सी रुकेगी। इसके अलावा शनि आपके कारोबार के स्थान को प्रभावित कर रहे हैं, वो कारोबार जो है वो आपका आगे चलता हुआ नजर आएगा। नौकरी में आपको प्रमोशन होती हुई नजर आएगी। बहुत सारी चीजें हैं जो शनि की ढैया के कारण रुक जाती हैं या आपको उसका उस तरीके से रिजल्ट नहीं मिल पाता जिस तरीके से आप अपनी तैयारी कर रहे होते हैं, उसकी उम्मीद कर रहे होते हैं, वो नहीं हो पाता। तो शनि के इस प्रभाव से आपको डेफिनेटली 29 मार्च 2025 के बाद मुक्ति मिलेगी और आप जो है वो काफ़ी बेटर वे में आगे जो है वो काम करेंगे लाइफ में। ये आपको जो है वो शनि जब आगे राशि परिवर्तन करेंगे, आगे सिंह राशि में आगे मीन राशि में चले जाएंगे, उससे आपको काफ़ी फायदा होगा। तो ये शनि का प्रभाव जो Kark rashi के ऊपर चल रहा है उनके लिए है ये वीडियो। यदि आपकी kundli में शनि की स्थिति खराब है, यानी कि शनि अष्टम भाव में है, शनि 12वें भाव में है, शनि राहु केतु एक्सिस में है, मंगल के साथ है, मंगल से षटाष्टक में है, सूर्य के साथ है, पीड़ित है या अस्त है, तो आपको शनि के डेफिनेटली कुछ ना कुछ रेमेडीज जरूर करनी चाहिए। शनि की सबसे पहली रेमेडीज तो यह है कि आप शनि जो है वो मंत्रास हैं उसके जप करें। शनि का मंत्रा होता है ओम शं शनिश्चराय नमः, ये बीज मंत्रा है। इसको डेली एक माला जप कर सकते हैं।
ज़्यादा से ज़्यादा जितना करेंगे उतना ज़्यादा आपको उसका अच्छा रिजल्ट मिलता है। शास्त्र कहता है अधिकाय अधिकम फलम, यानी कि जितना आप करते हैं उतना ज़्यादा आपको उसका नतीजा मिलता है। यदि आपके अंडर कोई काम करता है, यानी कि आप ऑफिस में सीनियर हैं या आप फैक्ट्री ओनर हैं या बिजनेस ओनर हैं, जितने भी लोग आपके अंडर काम करते हैं वो सारे सैटर्न को रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि शनि मासिस के ग्रह हैं। मासिस के साथ आपका जो डीलिंग है वो अच्छा हो तो आपको शनि के डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। बहुत सारे मेरे ऐसे क्लाइंट आते हैं जिनकी बहुत सारी फैक्ट्रीज हैं, बहुत परेशान हैं, पता लगता है कि वो अपने लेबर के साथ मिसबिहेव कर रहे हैं, किसी को फिजिकली जो है वो असॉल्ट भी कर जाते हैं, उससे उनको शनि के खराब रिजल्ट मिलने शुरू हो जाते हैं। तो ऐसा मत करिए, सारे भगवान के लिए समान होते हैं। शनि खासतौर पर मासिस के कारक है, तो मासिस के साथ रिस्पेक्टफुली पेश आइए। ये और ये शनि का जो मंत्रास है वो मैंने आपको बताया। यदि आपकी kundli में शनि की स्थिति केंद्र या त्रिकोण में है या लाभ स्थान में है, यानी कि पहले भाव में, चौथे भाव में, पांचवें भाव में, सातवें भाव में, नौवें भाव में और 11वें भाव में है, तो आप शनि का नीलम धारण कर सकते हैं। ये आपके लिए डेफिनेटली अच्छा रहेगा। यदि शनि पीड़ित हैं या फिर शनि अष्टम में या 12वें भाव में या छठे में है, फिर मत धारण करिए, इससे आपको नुकसान हो सकता है। दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे मकर राशि की और बात होगी शनि देव की। शनि देव का जो है वो गोचर जो है वो इस समय चल रहा है कुंभ राशि में, और मकर राशि जो शनि की अपनी राशि है ये sadesati के प्रभाव में है और ये प्रभाव शुरू हुआ है 26 जनवरी 2017 से। 26 जनवरी 2017 के बाद से जो मकर राशि है इसके ऊपर शनि की sadesati चल रही थी और ये आखिरी फेज जो है वो अब चल रहा है। ये 29 अप्रैल 2022 को शुरू हुआ था और 29 अप्रैल 2022 के बाद अब अगले साल 29 मार्च 2025 को ये खत्म हो जाएगा। लगभग 6.5 महीने का पीरियड है जब ये sadesati खत्म हो जाएगी और मकर राशि के जातक शनि के प्रभाव से मुक्त हो जाएंगे। जो प्रभाव देखने को मिला इन 7.5 सालों में, काफ़ी सारी चीज़ें हुई, क्योंकि जब 12th house में शनि गोचर करते हैं, ये kundli आपके सामने लगी हुई है, तो 12th house में जब गोचर होता है तो शनि सबसे पहले आकर धन भाव को प्रभावित करते हैं, क्योंकि तीसरी दृष्टि धन भाव के ऊपर जाती है। फिर जो है वो सीधी दृष्टि जाती है छठे भाव के ऊपर, ये रोग ऋण शत्रु का भाव होता है। वैसे भी जब शनि आते हैं तो ये रोग के कारक ग्रह हैं और यहाँ पर आकर आपको रोग देने का काम कर देते हैं या कर्ज वाली स्थिति आपके सामने पैदा कर देते हैं। जब शनि 12th आते हैं आपके kundli में, यहाँ पर देखिए 10वीं दृष्टि जो है वो जा रही है आपके भाग्य स्थान के ऊपर, तो भाग्य का साथ जो है वो थोड़ा सा कम मिलना आपको शुरू हो जाता है। तो ये पहले फेस में ऐसा होता है। दूसरे फेस में चंद्रमा के ऊपर से जब शनि आते हैं तो तीसरे भाव को प्रभावित करते हैं, जो पराक्रम का भाव है, आप में जो है वो थोड़ा सा हौसला कम हो जाता है, आप में कॉन्फिडेंस में जो है वो थोड़ी सी कमी हो जाती है। 7th house को प्रभावित करते हैं, जो रिलेशनशिप के मैटर हैं, जो मैरिड लोग हैं उनके साथ ये दिक्कत आती है। 10th house जो आपका प्रोफेशन का भाव होता है उसको प्रभावित करते हैं। तो पिछले जो दो फेसेस थे शनि के, मकर राशि के जातकों को इन एरियाज ऑफ लाइफ में काफ़ी परेशानी आई होगी। और जब तीसरा फेस आता है जो खासतौर पर गिविंग फेस माना जाता है, यहाँ पर भी जब शनि रहते हैं तो फोर्थ हाउस को सीधा एस्पेक्ट करते हैं सेकंड हाउस में बैठकर, ये आपका पीस ऑफ माइंड होता है। कई बार पीस ऑफ माइंड आपका डिस्टर्ब कर देते हैं। इसके अलावा अष्टम को देखते हैं, कुछ लोगों को इस अवधि के दौरान सडन एक्सीडेंट को भी फेस करना पड़ता है। 11th house को देखते हैं, सेकंड हाउस में बैठकर आय भाव को प्रभावित करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो पिछले 7 साल से आपके साथ हो रही थी, ये kundli पे हमने लगा के दिखाया आपको। और अब अगले 6 महीने के बाद ये स्थिति बदल जाएगी, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपको उससे राहत मिलती हुई नजर आएगी। शनि का वैसे भी चंद्रमा के से दूर जाना अच्छा होता है। शनि जैसे जैसे चंद्रमा के पास आते हैं वैसे वैसे आपको प्रभावित करते हैं। हालांकि मकर राशि शनि की अपनी राशि है, बहुत सारे जातकों को इसका बहुत ज़्यादा असर नहीं होता, लेकिन जिनको होता है उनके लिए बहुत ज़्यादा हो जाता है। और जब शनि 29 मार्च 2025 को आगे निकल जाएंगे तो वो आपके लिए बहुत अच्छे हो जाएंगे। कारण यह है कि कोई भी पाप ग्रह हो, चाहे वो शनि हो, राहु हो, केतु हो, सूर्य हो, मंगल हो, तीसरे भाव में पाप ग्रहों का गोचर काफी शुभ हो जाता है। तो राशि के स्वामी का तीसरे भाव में जाना आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प करेगा। सबसे पहले तो यह है कि आप नेगेटिव इन्फ्लुएंस से निकल जाएंगे, जो इस समय प्रभाव नेगेटिव चल रहा है वहां से आपको मुक्ति मिल जाएगी, आपका जो पीस ऑफ माइंड है वो वापस लौटेगा। सबसे पहले तो ये होगा, जब आपका पीस ऑफ माइंड वापस लौटता है तो आपको डेफिनेटली काम करने में आपका मन लगता है और आप जो है वो पूरी जो है वो एंथुसियाज्म के साथ, पूरे उत्साह के साथ आप काम करते हैं। और जब तीसरे भाव यानी कि पराक्रम भाव में शनि आ जाएंगे तो पराक्रम में वृद्धि करेंगे, क्योंकि शनि जहां पर बैठते हैं उस भाव के फल में वृद्धि कर देते हैं, उस भाव को मजबूत कर देते हैं। तो यहाँ पर पूरे पराक्रम के साथ काम करने का समय आ रहा है। जो चीजों में आपको प्रॉब्लम आ रही थी, जिन एरियाज ऑफ लाइफ में आपको प्रॉब्लम आ रही थी, वैसे भी अभी पीस ऑफ माइंड डिस्टर्ब चल रहा है कुछ लोगों का, फोर्थ हाउस डिस्टर्ब है, मदर की हेल्थ को लेकर दिक्कत है, सीक्रेसी के मामले में कुछ लोगों को काफी प्रॉब्लम हुई है। मकर राशि के जातकों की इस अवधि के दौरान सीक्रेसी भी काफी लीक हुई है, क्योंकि अष्टम भाव आपकी सीक्रेसी का भाव होता है। तो यहाँ पर जो दिक्कत चल रही थी वो आपकी दिक्कत दूर होगी। आय को लेकर जो दिक्कतें चल रही थी, कुछ लोगों का प्रमोशन रुका हुआ है शनि के कारण, कुछ लोग जो है वो प्रमोट नहीं हो पा रहे। आय भाव के साथ साथ 11th house जो है वो आपकी प्रमोशन का भी भाव होता है। तो यहाँ पर शनि की दृष्टि जो है वो काफी जो है वो नेगेटिव इन्फ्लुएंस दे रही थी, वो नेगेटिव इन्फ्लुएंस जैसे ही हटेगा वो प्रमोशन के रास्ते भी आपके लिए खुलेंगे। और यहाँ पर शनि डेफिनेटली आपके लिए पीस ऑफ माइंड का काम करेंगे और आपके पराक्रम में वृद्धि करेंगे, आपकी आय के नए रास्ते खुलेंगे और आप पूरे उत्साह के साथ जो है वो आगे जो है वो काम करना शुरू करेंगे। जाता हुआ शनि जो है वो वैसे भी कुछ ना कुछ देके जाते हैं, तो अगले 6 महीने आप मान के चलिए शनि धन में वृद्धि का काम कर सकते हैं आपके लिए, क्योंकि शनि धन स्थान के स्वामी भी है आपके लिए और वहां पर आपके लिए बहुत अच्छा जो है वो गोचर 2025 के बाद हो जाएगा। तो मकर राशि के जातकों को यही खुशखबरी है कि अगले 6 महीने बाद आपको शनि की sadesati से मुक्ति मिल जाएगी। जो sadesati 26 जनवरी 2017 को शुरू हुई थी वो 29 मार्च 2025 को खत्म हो जाएगी। शनि आगे निकल जाएंगे, आपके ऊपर मानसिक दबाव कम होगा, आप जो है वो थोड़ा सा रिलीफ फील करेंगे। फिजिकली भी आपको रिलीफ होगा। जिनके ऊपर कर्ज चढ़ा है, जिनके ऊपर कोई कोर्ट केसेस है, उनको यहाँ से मुक्ति मिलती हुई नजर आएगी। ये मकर राशि के जातकों के साथ होने जा रहा है अगले 6 महीने के बाद। तो यहाँ पर sadesati खत्म होने का जो है वो थोड़ा सा इंतजार आपको हालांकि करना पड़ेगा, लेकिन जैसे ही शनि मार्गी होंगे, अभी वक्री अवस्था में 15 नवंबर को मार्गी हो जाएंगे, वो स्थिति आपके लिए काफी अच्छी हो जाएगी। जाते शनि अगले 6 महीने में आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ ऐसा देके जाएंगे जो आपको जो है वो काफी जो है वो पॉजिटिव रहेगा आपके लिए। और यदि आपकी kundli में शनि की स्थिति खराब है, क्योंकि आपकी kundli में शनि राशि के स्वामी हैं, तो यदि आपकी kundli में शनि की स्थिति खराब है तो आपको 3-4 मैं रेमेडीज आप दे रहा हूं, वो आपको रेमेडीज जरूर करनी चाहिए, उससे आपको डेफिनेटली बहुत फायदा होगा। सबसे पहली रेमेडी है ओम शनि शनिश्चराय नमः का जप। ये kundli में यदि शनि की खराब स्थिति होती है तो ये बीज मंत्र है, ये जप किया जाना अच्छा है। ये अजपा मंत्र में भी लिया जा सकता है, रूटीन में जहाँ पर भी आप फ्री में बैठे हैं तो ये मंत्र का जप कर सकते हैं। शनि जो है वो मासिस के कारक होते हैं। कई बार क्या होता है कि हमारे अंडर कुछ लोग काम कर रहे होते हैं, हम उनके साथ मिसबिहेव कर देते हैं या उनके साथ जो है वो अच्छा ट्रीट नहीं करते, उनको रिस्पेक्टफुली ट्रीट नहीं करते। जब ये स्थिति आती है तो शनि आपकी kundli में नेगेटिव फल देना शुरू करते हैं। कोशिश करिए, यदि आप सीनियर हैं ऑफिस में या आपकी कोई फैक्ट्री है, कोई संस्थान है जहाँ पर आप काम चला रहे हैं, वहाँ पर कर्मचारियों के साथ आपका संवाद जो है वो रिस्पेक्टफुल होना चाहिए। उनको कहीं ना कहीं कोई ना कोई सरप्राइज देते रहिए। ये आपको मासिस का जो है वो ब्लेसिंग मिलती है और शनि के उससे अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलते हैं। और यदि आपकी kundli में शनि की पोजीशन केंद्र में है, ये kundli आपके सामने लगी हुई है, केंद्र के भाव होते हैं पहला, चौथा, सातवां और 10वां, और त्रिकोण में यानी कि पांचवें और नौवें भाव में या 11th house में है तो शनि का नीलम आप धारण कर सकते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे शनिदेव की और बात होगी Vrishchik rashi की। Vrishchik rashi के जातक शनिदेव की जो है वो ढैया के प्रभाव में है, यानी कि शनि यहाँ पर चौथे भाव में गोचर कर रहे हैं और चौथा भाव आपका सुख स्थान होता है। चंद्रमा से चौथे शनि का गोचर अच्छा नहीं होता। वैसे भी जो Vrishchik rashi है ये राशि है मंगल की, और शनि और मंगल आपस में मित्र भाव नहीं रखते, ये शत्रु भाव रखते हैं। लिहाजा मंगल की राशि के लिए शनि अच्छा फल नहीं करते। शनि यहाँ पर पराक्रम भाव के स्वामी बनते हैं और चौथे भाव के स्वामी बनते हैं, लेकिन शनि के फल यहाँ पर अच्छे नहीं होते। ये गोचर आपके लिए हो रहा है 29 अप्रैल 2022 से, यानी कि पिछले लगभग 2.5 साल से आप शनि के प्रभाव में हैं। नॉर्मली शनि की ढैया 2.5 साल की होती है, यानी कि 30 महीने की होती है, लेकिन इस बार शनि जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा मंदगामी है, वक्री और मार्गी में ज़्यादा कुछ आगे पीछे आए गए हैं, इसलिए ये गोचर लगभग 31 महीने का हो गया है, यानी कि 29 मार्च 2022 से लेकर अगले साल अब 29 मई 29 अप्रैल 2022 से लेकर 29 मार्च 2025, यह लगभग जो है वो 35 महीने का पीरियड है जब शनि की ढैया जो है वो Vrishchik rashi पर चल रही है। लेकिन इस ढैया से अब मुक्ति मिलने वाली है 29 मार्च 2025 को। अब यहाँ पर शनि जब चौथे भाव में है तो सामान्य तौर पर क्या होता है, जहां जहां पर शनि की दृष्टि जाती है वो भाव खराब हो जाते हैं। जब चौथे भाव में है, अब देखिए यहाँ पर दृष्टि जा रही है, तीसरी दृष्टि जा रही है छठे भाव के ऊपर, Vrishchik rashi की ये kundli है। और छठा भाव क्या होता है? छठा भाव आपके रोग, ऋण, शत्रु का भाव है। जितने भी आपके ऊपर कोर्ट के केसेस आते हैं, जितने भी एलिगेशन लगते हैं, कंट्रोवर्सी होती है आपके साथ, वो सारी छठे भाव से होती है। कोई कर्ज आपके ऊपर चढ़ा गया वो छठे भाव से। आप काम करते हैं, आप कारोबार करते हैं, आपके पास कोई एम्प्लॉय रखा हुआ है वो छठे भाव से आएगा। आपका ननिहाल पक्ष छठे भाव से आता है। तो यहाँ से संबंधित जो समस्याएं हैं वो शनि की दृष्टि जो है वहां पर पड़ते ही वो शुरू हो जाती हैं। तो ये एस्पेक्ट जो है वो इस समय डिस्टर्ब चल रहा है लाइफ का। कहीं ना कहीं कुछ लोगों को ननिहाल पक्ष से प्रॉब्लम चल रही होगी, कुछ लोगों को कर्ज से संबंधित इशू आ गया होगा, कुछ लोगों को फिजिकल इशू आया होगा। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आगे जाकर थोड़ी सी आपको ईज आउट होती हुई नजर आएंगी। यहाँ पर आपको थोड़ी सी समस्या में कमी होती हुई नजर आएगी। जो कर्ज चढ़ा है वहां से कर्ज में अब राहत मिलनी शुरू हो जाएगी। इसके अलावा <coughs> अब यहाँ पर शनि जब चौथे भाव में बैठते हैं तो सीधी दृष्टि देते हैं आपके दशम भाव को। दशम कर्म का भाव होता है, शनि कर्म के ही कारक हैं। यहाँ पर जब शनि की दृष्टि पड़ती है तो यहाँ से संबंधित रिजल्ट जो है वो आपके स्लो हो जाते हैं। शनि मंदगामी ग्रह है, मंदगामी ग्रह होने के कारण जिस भाव को वो देखते हैं वहां से संबंधित रिजल्ट आपको धीमे मिलने शुरू हो जाते हैं। यानी कि कारोबार में आपके तेजी नहीं हो पा रही होगी 2022 से। और यदि आप नौकरी करते हैं, कहीं पर आपका फ्रीलांस का अपना काम है, कहीं पर भी कुछ कर रहे हैं, वहां पर आपको रिजल्ट जो है वो उम्मीद के मुताबिक नहीं मिल रहे होंगे। कार्यस्थल पर आपके लिए चुनौतियां पेश आ रही होंगी, कुछ उल्टे ही सीधे एलिगेशन लगे होंगे इस अवधि के दौरान। वो सारी चीजें जो है वो अब थोड़ी सी ईज आउट होती हुई नजर आएंगी, क्योंकि जब शनि पंचम में आ जाएंगे तो आप ढैया के प्रभाव से मुक्त हो जाएंगे। और दशम से संबंधित जो फल हैं, यानी कि 2025 में 29 मार्च 2025 के बाद कारोबार से संबंधित चीजें जो वो आगे चलती हुई नजर आएंगी, नौकरी से संबंधित चीजें आगे चलती हुई नजर आएंगी। जो पीछे छूट गया है वो आगे आपको अब थोड़ा सा बेटर जो है वो वे आपको मिलेगा। कर्ज में मुक्ति आपको मिलती हुई नजर आ सकती है, कारोबार में वृद्धि जो है वो नजर आ सकती है। जब शनि यहाँ पर बैठते हैं तो आपकी राशि को भी देखना शुरू करते हैं, आपका रवैया जो है वो टाल मटोल वाला हो जाता है। कल का आज का काम आप कल पे छोड़ना शुरू कर देते हैं, क्योंकि चंद्रमा के ऊपर शनि की दृष्टि, ये नेगेटिव ग्रह है, क्योंकि ये पाप ग्रह है, तो आपका थॉट प्रोसेस थोड़ा सा नेगेटिव कर देते हैं। जो चीजें लाइफ में एग्जीक्यूट हो भी सकती हैं उसमें भी आपको थोड़े से एक्सक्यूज ढूंढने की आदत पड़ जाती है। आज नहीं करते इसको कल कर लेते हैं, आज ये होगा नहीं, मीन्स ये हो नहीं पाएगा। आपका जो थॉट प्रोसेस है वही नेगेटिव हो जाता है। तो वो जब चंद्रमा के प्रभाव, चंद्रमा जो है वो शनि के प्रभाव से जब निकलेंगे तो वो थॉट प्रोसेस सबसे पहले जो चेंज होगा। तो जब थॉट प्रोसेस चेंज हो जाएगा तो आपका सारा कुछ लाइफ का चेंज हो जाता है, क्योंकि सारी चीजें विचार से जुड़ी हुई हैं।
आपका विचार पॉजिटिव हो गया किसी चीज़ को लेकर तो आप उसको कर जाएंगे। यदि आपका विचार नेगेटिव हो गया तो आप जो है वो वहां पर एफर्ट भी नहीं करेंगे। जब आप एफर्ट नहीं करेंगे, आप पहला कदम नहीं लेंगे, तो आप अपनी यात्रा या अपनी जर्नी पूरी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर चंद्रमा का प्रभाव, चंद्रमा से शनि का प्रभाव हटने का मतलब है कि आप मानसिक तौर पर पॉजिटिव होंगे, मानसिक तौर पर आपका थॉट प्रोसेस पॉजिटिव होगा, आप अपने विचार को बदलेंगे, आप पॉजिटिव साइड पे चलेंगे तो उसके आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलते हुए नजर आएंगे। वो रिजल्ट आपको कार्यस्थल पर भी मिलेंगे, आपके कारोबार में भी मिलेंगे, आपका जो यदि कोई कोर्ट केस है उसमें भी आपको थोड़ी सी राहत मिलती हुई नजर आएगी। बहुत सारी चीजें इससे होंगी। और पंचम जब एक्टिव होगा, पंचम में जब शनि जाएंगे, जिस भाव को वो मजबूत करते हैं, तो वहां पर आपको बुद्धि विवेक के साथ आप काम करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि बुद्धि विवेक का भाव है पंचम, संतान का भाव है। संतान पक्ष से आपको अच्छी चीजें जो है वो सुनने को मिलेंगी। बहुत सारी चीजें इस अवधि के दौरान होंगी जब शनि आपके लिए पंचम भाव में गोचर करना शुरू करेंगे Vrishchik rashi के लिए। तो Vrishchik rashi को Shani ki dhaiya के प्रभाव से मुक्ति मिलने जा रही है। फोर्थ भाव में जब शनि का गोचर है, मन को थोड़ा सा मायूस कर रहे हैं, चंद्रमा के ऊपर दृष्टि है, ये सारी चीजें आपको जो है वो थोड़ी सी हटती हुई नजर आएंगी शनि के अगले गोचर के दौरान। हालांकि अभी शनि की जो है वो स्थिति जो है वो वक्री चल रही है, 15 नवंबर को मार्गी होंगे, उसके बाद तेजी से आगे अपने जो है वो मीन राशि की तरफ बढ़ेंगे, उससे आपको काफ़ी जो है वो राहत मिलती हुई नजर आएगी। वक्री अवस्था में भी आपको काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ये मार्गी जब होंगे उसके ऊपर भी हम कुछ एक सीरीज लेके आएंगे वीडियोस की, कहाँ कहाँ पर परेशानी है, कहाँ कहाँ पर राहत मिलती हुई नजर आएगी मार्गी अवस्था में भी। तो ये वीडियो भी एक नया हम इसके लिए लेकर आएंगे जल्दी ही। यदि आपकी kundli में शनि की पोजीशन खराब है, जाते जाते कुछ शनि की रेमेडीज की भी बात करते हैं, क्योंकि शनि आपके लिए अच्छे ग्रह नहीं होते, मंगल की राशि है। यदि kundli में शनि पीड़ित है, राहु केतु एक्सिस में है, सूर्य के साथ है, अस्त है, मंगल के साथ है, मंगल के प्रभाव में है, दृष्टि प्रभाव में है, तो यदि शनि को 2 या 2 से ज़्यादा पाप ग्रह पीड़ित कर रहे हैं या शनि छठे आठवें 12वें में पड़े हुए हैं, तो आपको शनि की रेमेडीज जरूर करनी चाहिए। शनि की रेमेडीज के तौर पर ओम शन शनिश्चराय नमः का जो बीज मंत्र है उसकी एक माला आप डेली कर सकते हैं, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। शनि मासिस को रिप्रेजेंट करते हैं, शनि आपके अंडर जितने भी लोग काम करते हैं वो सारे सैटर्न को रिप्रेजेंट करते हैं। यदि आप फैक्ट्री चला रहे हैं तो आपकी सारी लेबर शनि को रिप्रेजेंट करती है, उनके साथ थोड़ा सा रिस्पेक्टफुली पेश आइए, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शनि की रेमेडीज के तौर पर आप दान कर सकते हैं। शनिवार के दिन शाम को शनि का दान किया जाता है। शनि के दान के तौर पर आप काली दाल जो होती है उड़द की, वो मंदिर में डोनेट कर सकते हैं या कहीं ऐसी जगह पर करिए जहां पर इसका यूज हो जाए। ये दान करना जो है वो सबसे ज़्यादा ये जरूरी है कि आप बेनिफिशरी आइडेंटिफाई करके दान दें, आपका दान खराब नहीं जाना चाहिए। और आप जब दान करते हैं शाम के समय करें और संकल्प लेकर करें, आपका नाम, अपना गोत्र, अपनी राशि, अपना जो जो है वो आपका नक्षत्र है वो बोल के, उस दिन जिस दिन आप बोल रहे हैं उस दिन क्या नक्षत्र है वो बोल के संकल्प लेने के बाद ही दान करना चाहिए। इससे ही दान लगता है, इसके बिना किया जाने वाला दान जो है वो नहीं लगता है। ये इस चीज़ का भी ज़रूर ध्यान रखा जाना चाहिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। यदि ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर ज़रूर करिए, पेज को सब्सक्राइब जरूर करिए। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।